अरियो, ओम, शृ परमात्मने नमः श्री स्वस्तानी पर्मेश्वर्यई नमः अब अरम गरौ्ण स्री स्वस्तानी पर्मेश्वर्यई को बॉद्ध कत्पा नमो गुरुभ्यो गुरुपादुकाभ्या नमहाशिवेभ्याशिवपादुकाभ्या गोरक्यमत्यंद्रपसूपतेव्यो नमो नमहाशद्गुरुपादुकाभ्या। ओम महाराजास्च दावन्य सालग्रामस्च गंडकिम् स्रीधाम निलगेरिष्च मुक्तिनाथ नमस्तुते। मौला काले कुमरवर्ति सिद्धेशं नर्मदेश्वरं त्रिवेणी राम ग्रामस्च नमस्ते बर्दगुर्या। ओम स्रिम्हें रिद्धि सिद्धिम्चाद स्वस्तानी परमेश्वरिं। गजेंद्र मोक्षधामस्च देवचुल्ये नमो नमहा। गजेंद्र मोक्षधामस्च देवचुल्ये नमो नमहा। प्रेश्वरांस हार्दिक नमन एवं अविबादन कारेक्रम स्रिश्वस्तानी साधनामा। रतमाई संपुर्ण दर्षक महन भावरुलाई बंदे मातरम को अविबादन टक्र्यावन चाहांचु। हामे तबायरू सामू स्वस्तानी परमेश्वरी को ब्रतक थालिये रव उपस्तित भायका छों। स्वस्तानी परमेश्वरी को अविबादन चाहांच। स्वस्तानी परमेश्वरी को अविबादन चाहांच। बामेच बरमुत्पलं चतुर भूजाम त्रिनेत्राम्च। स्वस्तानी परमेश्वरी को अविबादन चाहांच। महेश्वरे आदिगरिये का अस्ट मात्री का अरूलाए चारई तिर राकेरा बीज भाग मां बस्नुवायको छों। वहांको हात्मा त्रिशूल छों। तरवार छों। चक्र छों। कमल छों। इसते स्वस्तानी परमेश्वरी ले तपाई हामे सबय को कल्यान गर्णूने छ। तेसले आवनुस स्वस्तानी परमेश्वरी को ब्रत कथा आरंब तरफ लागूं। कथा आरंब गर्णू अगी आवनुस माग महात्मे अंतरगत स्वस्तानी माता को प्रार्थना गरूं। कथा स्रवन गर्णू पूर्वाग। ओम स्रिगले साय नमा स्रिष्वर्ष्वर् नम हाम। यंड रम्मा वर्णें ररुद्रम अरुत्स्तन वंती देभ्यस्ता वेर। वेदैर शांग पताक्रमो पनिसदेर गायं। यं शामगहाम। ध्यान आवस्तिततत्द गतेन वनसां पश्यंतियं योग्नूं। से मच्चन्न नचरिचित अज्वलबपू सुक्लांबरा मल्यका माला लंकृत कुंडला प्रविलसन्मुक्तावले सोभिता सर्भज्यान निदान पुस्तकदरा रुद्राक्ष्यमाला करा वागदेवी वजनामुजे वसतुमे त्रैलोकमाताचिरं मुकं करो तिवाचालं पंगं लंगयते गिरिम् यत्किपात महंबंदे परमानंदमादवं नमो भगवते तस्मैं व्यासाया मितते जसे यष्य प्रशादाद्बक्ष्यामी नारायनकतामिमाम नारायनम नमस्कृत्या नरम्चै वनरत्तमं देविम् सर्शतिम् व्यासं ततु जयमदीरेत ओम स्रिश्वस्तानी परमेश्वर्ये नमहाम स्वस्तानी मातालाई मनसा बचसा पुस्पार परणगर दै अब कथा स्रवनगरू स्वस्तानी परमेश्वरी को ओम स्रिश्वस्तानी परमेश्वर्ये नमहाम अथा द्वाद सोध्याया कुमार्जी आज्यागर नुन्छ वे गस्तिमुनी गिरी राज हिमालायले आपनी धर्मपत्नी मेनका गर्विनी भायको था पायर अत्यंद प्रसन्न भई मर्यादा प्रुबग उचित कर्म गराय पची दस महिना पची मेनका को गर्वबाट कन्या उत्पन्न भईन शूरी नारायन को जस्तो तेज भाय की अत्यंता रामरुप पद्मपत्र अर्थाद कमल को फुल को जस्तो नेत्र भाय की बत्तिस लक्षनले युक्त भाय की कन्या को जन्म भायो हिमालाय ले पनी बशिस्टादी गरिये का रिशी महर्शी जोतिसी और लाई बोलायर नामा करण ससकार गराउन भयो रिशी और ले बने हे गिरी राज हे हिमालाय इबालिका को नाम पार्वती भयो तिमी धन्ने रहे छव किनकी इनले जगदिश्वर महादेव स्वामी पाई त्रैलोक को मालीक नी भयर अनेक दान भरुको संगहार गरने छन तेश पची हिमाले प्रशन भयर सबजलाय इच्छा भोजन गरायर नाना द्रव्यदीब विदा दिरा भय उने रुपनी संतोस्ट भयर आपना आपना आश्रम मा जाना भय तेश पची शुक्लपक्षे का चंद्रमा जाई प्रते दिन बढ़ेरा पार्वती ठोली उनवयो अनी उनी लाई खेल्दा अपनी शिवलिंगा बनायरा उनाई मा भक्ती राखेरा खेल्दा थिन एक दिन न नारद मुनि विष्णु भगमान कहा पुगेर बिंति गरदशन हे भगमन हिमालय पर्वत के पत्रे पार्वती बतिस लक्षनले युक्त सुन्णरी शन् ती कन्या संग अत्पाइं बिभा गर्नु अवास बनेर नाराद रिशले बिंति गरे श्रियरी विष्णु लाई अन परदाइन मा सब गयरा मिलायरा आऊचु एती भनेर नारद मुनि स्रासर हिमालय कहा पुगे देवर्शी आये को देखी गिरी राज ले उचेत सतकार गरेर बसालनु भयो अने नारद बिंतिगादसन हे गिरी राज हजुर के कण्या बैकुंट नात स्रीहरी विश्नु लाई शुनावदा भय अने आपनो आश्त्रम मा जादा भय एस पचे हिमालय ले छोरी को बिभागर्न सारा सामगरी तयार पारी नारद मुनि लाई डाकी विश्नु कहा पठाई लग्नको दिन निश्चय गरायर आपनो गुरु बशिष्टादी सबै देवतारी सी मुनि संत्रना पठाई बुलावनु बयो उताश्त्रिहरी विश्नु भगवान पने पारवती सित विभागर्न सारा तयारी को साथि मालय कहां पुगनु बयो मेनकाले छोरी लाई बस्त्र आगोशनले शुशजित पारी शक्न बयको थियो त्यो देखेर जया विजया आदी पारवती हे सकी आजत तिम्रो विभा हुँचा विश्नु लाई कन्यादान दिन लागनु बयकोशा तब माता पारवती बन्न हुँचा मा बालक काल देखी नही श्री महादेव लाई स्वामी पाउँ बनी उनही लाई बदन्गरी बसी रहे कुचु अब अरु कसा इलाई दे भने महा हत्या गरेर मरनेशु शकी अरुले बने हे पारवती तेश वबय तिमी यहां बस्नो दैना तिमीलाई हामी कसा इले नवेट्ट आउने स्थानमा लुकाई आउने संचा अडई हिना इस तो शकी अरुको शल्ला मानी पारवती उनिहरुका साथ लागे घरवाट निश्कन उभयर उनी अरुले पनी नदी तटको बन्मा लगेर एकांत स्थानमा लुकाई आए तेश पची हिमालाई परव हिमालाई कर्ण्यादान दिना पारवती लाई ल्याउन भन्दई खोजन थाले तर उनी घरमा भेटी नन सबई तेर खोजे तर कहीं पाउन सके नन गिरी राज तेव समाचारले आत्येर गुरु प्रियस्पतिलाई सबई इकुरा बिन्तिगरे ब्रियस्पतिले एसलग्णमा भायन भने पिष्णू आदी सबई देवताशित भने पची उनियरु फरकेर आपना आश्रम मा जाला भई उता सकी अटले लुकाई राई पची पार्वतिले नदित तत्मा बालुआ को शिवलिंग बनाई ठोलो कस्त सहेरा शिवजी को तपस्या गर्न लागन भयो तेसे प्यला प्रघोश दमगोश आदी नामगरे का द्विद्धै त्यारा पार्वतिको सवंदरे मा मुक्दवै नराम्रोच्यस्टा गर्न थाले पार् महादेव स्वयं प्रकट उनवयो और पार्वतिले आपनों दिव्य सरुक को दर्शन दिनवयो महादेवले और भनवयो हे सैल पुत्री हे हिमालाई पर्वत की छरी पार्वति मेरो आराधना किन गरे की हाव भनेर स्वंद्वै महादेवले तिम्नों इच्छा क्ये छ भनम तियस्पशिप माताथ पार्वतिले दन्वत गरेर बिंति गर्नूंच हे जगदिश्वर हे महादेव मा बाल लेकाल देखी नहीं हजुर लाई स्वामी रूप मा प्राप्त गरू भनेर चिंतन गरी रह की छूर मेरा पिताले अब हजुर प्रसन्न भायर मिर रक्षा गर्न अवस भनेर बिंति गर्नू भयो तेश्वर महादेव ले आज्या गर्नू भयो हे पार्वति तिम्रा मातापिताले नदे मैले श्त्री भन्नू रईना अतति मिलाई विष्णु आई जस्तो शिक्षा दिनन उस्ताई गर्नू अनि मलाई प्राप्त गर्ने सव यती बनेरा स्षिवजी अंताव ध्यान हुनू भयो अनि पार्वति घर जानू भयो हिमालाई ले छोरी आयको देखे रा रिषा आयरा भन्न थालनू भयो कहां गई कि थियो अनि पार्वति माता बन्नू छा हे पिता मैले बाले काल देखी नहीं स्री महादेब स्वामी पाउ भनी उनही लाई भजन गरी रायकी थियें हजुरले विष्णु लाई दिन लागदा भागेर लुक्न गये कुहुं पिता जी छे माँ पाउ छे माँ पाउ बनेर बंदिव यह सरी माता बार्वति लें बनेगो सुनी न्वारन को दिन बसिष्ट आदि गरियेका भविष्य ग्याता रिशी मार्शी जोतिशे और ले बनेगो कुरा सम्झेर चुप लागणु भयो अहो अमेले ता बिर्शी रहको रहे चु महादेब पति पाउने च्छन इनले बनेर तिनको भगतिले प्रसन्न वाई श्रियरी विष्णु भगवान चतुर भोजी रूप धारन गरेरा पार्वति कहां आई आज्या गर्णु भयो यह गवरी तिमरो भगतिले मसंतुष्ट बये बरदान मागर पार्वतिले बिन्ति गर्णु भयो यह भगवान श्री स्वामी पाउं एस बायक अरुकु नहीं पनि बरदान मागने इच्छा चैना त्यो सुनी विष्णु भगवान ले बन्नुवयो यह पार्वति संसार का सबै ब्रतहरु मां उत्तम्र थोरे परिश्रमनले इच्छा पुण हुने जुन ब्रतचा त्यो मतिमिलाही भगवान द्यान पुर्वक्षुना पौस्माहीना को सुक्ल पुणिमा का दिन देखे ब्रता अरंव गर्णु पर्दचा ब्रतिले हाद गोडा को नंकाटि पवित्र भैर एक भक्तरै नित्यमध्यान नकालमा महादेव को पुजा गर्णु पर्दचा अनि एक महिना पगे पचे सुक्ल पुणिमा को दिन अच्छेता जव तिल बेली पुष्प यग्य सुत्र सुपारी पान फूरु सबै एक सै आठका दरले तयार पारे आर्शी को थालीमा ओमकार लेखे गंगा चल्ले इस्नान गराई रक्त चन्नन फालफोल बस्त्र बेटी नैवेद्य कस्तुरी चड सुड़शो पचारले स्री श्वस्तानी परमेस्वरी को पुजा गरेर स्तोत्रपाह्ठ गरनु अनि अर्ग दियेर आफुले चितायको बर मागनु साजा कथा स्रवनगरनु स्री स्वस्तानी परमेस्वरी भने की कस्ती हुनुँँच वने आस्टांशुचा दलेष्वेवा मात्रिकास्ट सितास्तथां खाडगं त्रिशूलं चॉर्दंचा आर्देचा बरमूत्पलं चतुर भुझां त्रिनेत्रांचां सर्वालंकार भुसितां सुवर्णावद विकासावा स्वस्तानी परमेश्वरी स्रिहरी विष्णु स्वस्तानी मात्याको बनन गर्दै बन्नूंचा खाडगं त्रिशूल बर्व निलकमल हात्मा लियेके अस्टदव कमलमा आठ मात्रिका कारूप मा बसने तीन आखा भयकी, चार बाहु भयकी, नाना अलंकार बस्त्र पहिरेकी सुनको जस्तो बढ़न भयकी यस्ती स्वस्तानी परमेश्वरी लाई सम्झेर ध्यान गर्नूं बनेर श्रिहरी विष्णुले माता पारवति लाई कुमारी मा ब्रतवसे की कुमारवर्ति कुमारी पारवति लाई भन्नूंच रयो प्रसंग मा अगाडी अधे बन्दै उन्नूंच अन्ते मा विषर्जन गरेर प्रसाद जिकनूं तेस्वाट रोटी अक्षेता पुष्पः सुत्र पान सुपारी सभई आठ आठ का दरले सगुन समेत आखनो पति लाई दिनूं पति नवय छोरा लाई दिनूं अनि छोरा नवय मीत छोरा लाई दिनूं त्यो पनी नभय मेरो यो फलानो कामना सिद्ध हवस भनेर गंगामा बगावनूं हामरो यान पवित्र नारेणी गंड की उनूंच त्यालेर बगावनूं रभन्नो मेरो यो कामना सिद्ध हवस भनेर अनि स्वयर्वटी आफुले फलार गरनू रात्रिमा जाग्राम बशनू बदन किर्थम गर्णू स्वस्तानी माता को अने स्वस्तानी परमेश्वरी को कथा बन्नू तथा सुन्नू तेसाई ब्यलामा श्री महादेप तिमिलाई दर्शन दिन पालनू होने चाँ विश्वास्वेर तिम्रों भक्ति देखेरा मा प्रसंद नवय भन्नु नेच तिमिले जगदिश्वर महादेव स्वामी पाहे इस्तो बरडान देपची माता पारवतिले मनमा आनन्दमाने स्रद्धा पुर्भक स्रिहरी विष्ण को पूजागर्न भयोरा तेश्पचे स्रिहरी विष्ण अंतर ध्यान भै बैकुन प्रजान भयो इते श्रिश्कन पुराने के दार खंडे माग महात्मे कुमार अगस्ति समादे स्रिश्वस्तानी परमेशर्या ब्रतकथायम स्वस्तानी ब्रतो पदेशो नाम द्वादसो त्यायः बढा सुंदर प्रसंग आजा को ब्रतकथायमा त्मयरलाई स्मनंगराउँ अवडा सुंदर प्रसंग स्वविष्या पुरान को प्रसंग हो युदिष्टीर श्रिक्रिष्ण संभाद मा युदिष्टीर जिग्यासा राहद है प्रस्ट गर्नोंच पगवान श्रिक्रिष्ण संग श्रिक्रिष्ण गोकुल का नर नारियरू सुखी सन सवय कुडाले भरिपूड सन तरह हम्रा नारियरू किन सैन बनेरा युदिष्टिर ले जिग्यासा रहगदा भगवान स्रीक्रिष्ण बननों छा मुष्कुरामदय बननों छा हम्रा गोकुल का नर नारियरू रिशी पंच में लगायत का पंच परभारु माया अनि एस छेत्रमा रहका स्थानिय देवी देवतारु को पुजागर्ने समयमा उनेरू सबय को आराधना गरदशन सबय देवी देवतालाई सबय लेक सबय गोकुल बासिले मरयादा आरागदशन सम्मान गरदशन ब्रत भशदशन तेसले हमरा यहां का नर नारियरु सवई सुखी संपन्न संपन्न बन्नु बाएको थियो तेसले तवे हामी पनी सुखी संपन्न र ऐश्वेर साली बन्नु सवने श्री स्वस्तानी परमेश्वरी को विदिपुर्भग, पूजा, ब्रत नसके कथास्रवन मात्रवायपनी गरे र प्रशादलियू र स्वस्तानी परमेश्वरी को द्यान गरो स्थानिय देवी देवता अरुको चिंतन मनन गरो यो प्रसंग वस मैले यहां लाई जोणे स्रियारी विश्नुले पार्वति लाई स्वस्तानी परमेश्वरी को ब्रत गरने बिदी बतावनु बायको थियो यो महत्तपुन पक्ष आजको साधनामा हमिले चर्शा गरें फेरी भली को साधनामा पनी हमिले यस प्रसंग लाई अगारे बढ़ावने साँ आवनोस अवा मंत्र पुष्पाँजली लिनुरा आजको साधना राटा हमिले बिदावनु परने हुन्छत ओम उपनायतु मंगलम वास्चा कला जगन मंगलालय स्रीमान दिनकार किरणनी वोधित नवनली नदलनी वेक्छन क्रिष्नहां काले वरसत परजन्यहां प्रथवे ससेसालिनी देशोयं छवराइतो ब्रामना संतु निर्भयां अपुत्रहा पूत्रिना संतु पूत्रिना संतु पूत्रिना निर्धना सदना संतु जीवन्तु सरदाम्सतं तत्रई वगंगा यमनाच तत्र गोदावरी शिंदु सरस्वतीच तिर्थानि सर्वानि वसंति तत्र यत्रा चुतु दार कथा प्रसंगा या कुन्यंदु सारहारधवला या सुब्रवस्ता वृता या वीना वरडंड मंधितकरा या सुइत पदमासना या ब्रम्मा चुत संकरा प्रवितिवीर देवैसदा बंधिता सामां पातु सरस्वती भगवती नेशे सजाध्या पहां काये नवाचार मनसें रेरवा बुद्ध्यात मनात्वा प्रकृतिर स्वावात करोमियद्यत सकलंपरस्वै नारायना येति समर्पयतत ओम स्री स्वस्तानी परमेश्वर्ये नमां मंत्र पुष्वांजलिम् समर्पयामां स्रे स्वस्तानी परमेश्वरिले हामी सवै को कल्यान गरुन आजको स्वस्तानी साधना कारिक्रमबाट हामी सवै लाई विदा दिन होस् निरोगी सवै हुन सवै हुन सुखिया सवै बेस देखुन नहुन कई दुखिया ओम सांति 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 बंदे नेपालमातरम नेपाल आमा कुझे वस्तानी परमेश्वरिले विद्रपयामां